नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं अश्वनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC MAKER में। जैसे कि आज आप देख पा रहे हैं, आपको जो आ, क्लास ये होने वाला है ये भारत के पर्यटन स्थल यानी कि जहां आप घूमने के लिए जा सकते हैं, आइए आप गए भी होंगे, वहां से क्वेश्चंस भी आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये काफ़ी छोटा सा एक वीडियो आपको मिलने वाला है जिसमें आपको जो महत्वपूर्ण हमारे टूरिस्ट प्लेस है वहाँ से आपको चीज़ें जो आपके एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं वो आपको यहाँ पर जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। तो एक बार सभी बच्चे सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं क्या क्या हमारे लिए यहाँ पर आज इंपॉर्टेंट होने वाला है, किस तरह की चीज़ें आपके एग्ज़ाम में पूछी जाती है जो हमारे महत्वपूर्ण स्थल है, चाहे वो आपके कल्चरल हों या आप कह सकते हैं जिनका जुड़ाव हमारे प्राचीन भारत से रहा हो, मध्यकालीन भारत से रहा हो या आधुनिक भारत से रहा हो, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलने वाली है। चलिए एलोरा की गुफाएं, चलिए सारनाथ की अशोक स्तंभ। सबसे पहला है आपका सारनाथ का अशोक स्तंभ। सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है ये एकाश्म पत्थर से बना हुआ है। एकाश्म पत्थर से मतलब ये है कि इसमें जो ये डिजाइन किया गया है इसमें अलग से कोई भी चीज ऐड नहीं की गई है। जैसे मान के चलिएगा फॉर एग्जांपल ये पत्थर है तो इसी पत्थर में क्या आकृति दी गई है। आकृति का मतलब है कि डिजाइन इसी को दिया गया है, एक ही डिजाइन से उसको बनाया गया है, एक ही पत्थर का इसमें यूज किया गया है, इसी को एकाश्म पत्थर हम कहते हैं। ये अशोक स्तंभ है सारनाथ का। चलिए नेक्स्ट आपका सांची का स्तूप, काफी ये ध्यान रखेंगे, विदिशा मध्य प्रदेश में ये स्थित है। सांची का स्तूप किसके द्वारा निर्मित है? ये अशोक महान जो शासक हुए मौर्य साम्राज्य के, उनके द्वारा इसको निर्मित किया गया था। तो ध्यान रखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है, कभी कभी पूछ लेता है किसके द्वारा इसको बनाया गया। नेक्स्ट आपका भरहुत का स्तूप, ठीक है ना। भरहुत का स्तूप जो है कहाँ पर है? सतना मध्य प्रदेश में है। किसके द्वारा निर्मित है? ये पुष्यमित्र शुंग के द्वारा इसको निर्मित किया गया। एक है बैराट स्तूप, कहाँ पर है? राजस्थान में। तो ये भी मैच the following भी आपसे पूछ लेगा कि जो भरहुत स्तूप है ये कहाँ पर है। आपका भरहुत है, बैराट है, ठीक है ना, सांची का स्तूप है, एकनाथ है, सारनाथ है, सॉरी सारनाथ का अशोक जो स्तंभ है ये भी आपसे पूछा जा सकता है। एलोरा की गुफाएं, ध्यान रखना, एलोरा की गुफाएं जो कि आपकी विश्व धरोहर स्थल है, आपकी सांस्कृतिक ये पहचान है, कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। राष्ट्रकूट शासकों द्वारा इसको निर्मित किया गया। टोटल इनकी 34 संख्या है। संख्या भी अगर पूछ ली जाए कितनी है, 34 है। यहाँ पर ये सभी धर्मों से संबंधित है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से जो ये एलोरा की गुफाएं हैं ये किस धर्म से रिलेटेड है? तीनों धर्मों से, कौन कौन से? बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और जैन धर्म। यहाँ पर टोटल जो गुफाएं हैं कितनी है? ये चौंतीस है। एक से बारह बौद्ध धर्म से रिलेटेड है, आपका तेरह से उनतीस जो है ये हिंदू धर्म से रिलेटेड है, जबकि तीस से चौंतीस ये जैन धर्म से संबंधित है। गुफा नंबर 16 जो कैलाश मंदिर यहाँ पर है, कौन सा कैलाश मंदिर? जो कि कृष्ण प्रथम ने इसको बनवाया था। किसने बनवाया था? कृष्ण प्रथम जो है इन्होंने इसको बनवाया था, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट आपका अजंता की गुफाएं, ये भी कहां पर है? महाराष्ट्र में है। टोटल कितनी है? उनतीस गुफाएं हैं। गुप्त शासक के काल में इसको बनाया गया, या तो गुप्त शासकों के द्वारा इसको बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट आपका तिगवा विष्णु मंदिर, क्या है? तिगवा विष्णु मंदिर जबलपुर में है, कहां पर है? मध्य प्रदेश। चलिए भूमरा का शिव मंदिर, कौन सा? तिगवा, आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। भूमरा का शिव मंदिर सतना, सतना जिला कहाँ है? ये है आपका मध्य प्रदेश में है। भीतर गांव मंदिर, ध्यान रखना ऐतिहासिक है, ऐतिहासिक का मतलब ये है, इसका जिक्र आप देख सकते हैं आपकी सिंधु घाटी सभ्यता में भी इसका जिक्र आपको मिल जाएगा। इसका जिक्र आपको प्रागैतिहासिक काल में भी मिल जाएगा जब भारत में पत्थर युग था, ठीक है ना। तो ये कहाँ पर है? ये कानपुर उत्तर प्रदेश में ये स्थित है। नेक्स्ट है आपका देवगढ़ का दशावतार मंदिर, काफी इंपॉर्टेंट है, ललितपुर जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। कंदारिया महादेव मंदिर खजुराहो मध्य प्रदेश में। कोणार्क सूर्य मंदिर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कहाँ पर है सूर्य मंदिर? ये उड़ीसा में स्थित है। ब्लैक पगोडा इसको कहा जाता है, राजा नरसिंह वर्मन के द्वारा इसको बनाया गया था। नरसिंह देव वर्मन जिनको कहा जाता है, बारह बारहवीं सदी में इसको स्थापित किया गया था, बनाया गया था। लिंगराज मंदिर कहाँ पर है? भुवनेश्वर में है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए पुरी जगन्नाथ मंदिर कहाँ पर है? उड़ीसा। कृष्ण भगवान के लिए प्रसिद्ध है। कलिंग शासक अंतर अनंत वर्मन के द्वारा इसको निर्मित किया गया। कौन सा? पुरी का जगन्नाथ मंदिर। जगन्नाथ यात्रा भी यहाँ पर निकाली जाती है जो कि काफी यहाँ पर फेमस है। विरूपाक्ष मंदिर, इसको बोलते हैं विरूपाक्ष मंदिर, इसको बोलते हैं विरूपाक्ष मंदिर। हम्पी कहाँ पर है? कर्नाटक में है। वेरी इंपॉर्टेंट, भूलना नहीं है, लिखेंगे। भगवान शिव को ये समर्पित है। कल्याणी के चालुक्य विक्रमादित्य ने इसको बनवाया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका वृदेश्वर मंदिर, नहीं भूलेंगे, तंजावुर। कमेंट में बताना है कि तंजावुर कहाँ पर है, वेरी इंपॉर्टेंट, आपको बच्चे पता होना चाहिए कि तंजावुर कहाँ पर है। कई बार आपको ये स्टडी के क्वेश्चंस में बताया है, आपको करंट अफेयर्स की जब क्लास आपकी होती है उसमें भी आपको ये चीज़ें कराई गई हैं, तो कमेंट में आप ज़रूर बताएं। राज राज प्रथम ने इसको बनवाया था, तो ध्यान रखेंगे ये कहाँ पर है, ये तमिलनाडु में है। मुझे पता है आप कोई भी कमेंट नहीं करेंगे, इसलिए ध्यान रखेंगे ये तमिलनाडु में स्थित है। चलिए मीनाक्षी मंदिर, ठीक है ना, मीनाक्षी मंदिर अन्न मंदिर, ठीक है ना, मीनाक्षी अन्न मंदिर कहाँ पर है? तमिलनाडु में। पांड्य शासकों के द्वारा इसको निर्मित किया गया है, ठीक है ना। कुव्वत उप इस्लाम मस्जिद एग्जाम में आती है, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली में विजय के उपलक्ष्य में इसको बनवाया था।
ठीक है ना। कहाँ पर है? दिल्ली में है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद। कुतुब मीनार सभी जानते हैं, किसकी याद में? बख्तियार काकी की याद में, जो इसकी नींव रखी, किसने रखी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी नींव रखी थी। इल्तुतमिश ने इसमें जो है दूसरी तीसरी मंजिल का निर्माण कराया, जबकि तीसरी सॉरी चौथी और पांचवी मंजिल का निर्माण जिसमें फिरोज फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इसको कराया गया था। चलिए, सुल्तानगढ़ी का मकबरा कहाँ पर है? दिल्ली। सबसे पहला ये मकबरा है, इल्तुतमिश ने इसको निर्मित कराया है, ध्यान रखना। अलाई दरवाजा आप सभी जानते हैं, अलाउद्दीन खिलजी ने इसको निर्मित कराया था। पहला वास्तविक गुंबद इसको कहा जाता है, कहाँ पर है? यह है आपका कहाँ पर? यह है दिल्ली में। सिकंदर लोदी का मकबरा किसने बनवाया? सिकंदर लोदी का जो मकबरा था ये बनवाया था इब्राहिम लोदी ने। किसने? इब्राहिम लोदी ने। दिल्ली में ये स्थित है। चलिए नेक्स्ट आपका मोट मस्जिद, कौन सी? मोट की मस्जिद दिल्ली में। सिकंदर के वजीर मियां मुइया द्वारा इसको निर्मित किया गया था। चार मीनार मैंने आपको बताया था, तीन चार चीजें जैसे आपका गेटवे ऑफ इंडिया है, क्या है? गेटवे ऑफ इंडिया, ये पूछा जाता है कहां पर है? मुंबई में है। कहां पर? मुंबई में है। इंडिया गेट कहां पर है ये पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है कि इंडिया गेट कहां पर है? दिल्ली में है, ठीक है ना। कहां पर है? दिल्ली में स्थित है। जबकि अगर पूछ लिया जाए कि चार मीनार कहां पर है तो हैदराबाद में है, ठीक है ना। ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनमें बार बार कंफ्यूज आदमी को होता है, इंसान को होता है, स्टूडेंट को होता है। हवा महल किसने बनवाया था? सवाई प्रताप सिंह ने, जयपुर में यह स्थित है। जब आप देखने को इसको जाओगे तो कोई भी वहां पर आपको छत दिखाई नहीं देगी, यानी कि ऊंची ऊंची दीवारें जो होंगी वो दिखाई देंगी, लेकिन उन पर कोई भी आपको जो छत है वो नहीं देखने को मिलेगी। चलिए नेक्स्ट आपका जंतर मंतर, सवाई जयसिंह सत्रह में इसको निर्मित किया गया था, ठीक है ना। और आप ध्यान रखेंगे एक दिल्ली में भी जंतर मंतर है, किसके लिए फेमस है? ये धरने के लिए फेमस है। किसके लिए? यहाँ पर धरने के लिए इसको जो है प्रसिद्ध माना जाता है। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर है? लखनऊ में। किसने बनवाया? आसिफुद्दौला के द्वारा इसको निर्मित किया गया। किसके द्वारा? आसिफुद्दौला के द्वारा निर्मित किया गया है। चलिए नेक्स्ट आगरा का किला क्या है? आगरा का किला कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। अकबर के द्वारा इसको पंद्रह सौ पैंसठ में निर्मित किया गया। दिल्ली गेट व अमर सिंह गेट भी इसके द्वारा ही यहाँ पर आपको निर्मित मिलेंगे। चलिए बुलंद दरवाजा कहाँ पर है? बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। इंपोर्टेंट है, लिखेंगे। पूछा जाता है कि गुजरात जब उसने जीता तो उसके उपलक्ष्य में उसने क्या बनवाया था? तो इसने बनवाया था बुलंद दरवाजा जो कि फतेहपुर सीकरी में है। अब ये फतेहपुर सीकरी कहाँ पर है? आ, तो आगरा से थोड़ा आप आगे जाओगे 25-30 किलोमीटर के आसपास तो आपको फतेहपुर सीकरी मिल जाएगा, यानी कि उत्तर प्रदेश, फतेहपुर सीकरी भी उत्तर प्रदेश में ही स्थित है। चलिए लाल किला शाहजहां के द्वारा 1638 से 1648 द्वारा निर्मित किया गया। दीवाने आम, दीवाने खास, ये भी इंपोर्टेंट है, पूछे जाते हैं। पुराना किला किसके द्वारा? शेर शाह सूरी, जो कि काफ़ी इंपोर्टेंट शासक रहा, जिसने 1540 में चौसा का युद्ध जीता था, हुमायूं को इसने भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया था। चलिए नेक्स्ट है ताजमहल किसके द्वारा? शाहजहां के द्वारा। अपनी जो बेगम थी मुमताज के याद में इसने इसको बनवाया था। 1631 से सोलह के बीच ये बनकर तैयार हुआ था। चलिए मोती मस्जिद लाल किले के अंदर है, औरंगजेब द्वारा इसको निर्मित किया गया है। कौन सी मस्जिद? मोती मस्जिद। जब आप लाल किला कभी घूमने के लिए जाओगे तो वहां पर आपको मोती मस्जिद भी दिखाई देगी, वहां पर आपको क्या मीना बाजार भी दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? मीना बाजार। जो बच्चे जाएगा एक बार जरूर देखें, या आप नहीं जानते तो आप गाइड से पूछ सकते हैं कि मीना बाजार देखना है। हालांकि आप समझ जाओगे जब उसमें एंटर करोगे कि मीना बाजार कहाँ पर है। चलिए नेक्स्ट आपका सेंट कैथोलिक जो चर्च है कहाँ पर है? गोवा में, पुर्तगालियों द्वारा इसको निर्मित किया गया। एशिया का सबसे बड़ा चर्च है। क्या है? एशिया का सबसे बड़ा चर्च कौन सा है? ये है आपका सेंट कैथोलिक चर्च। चलिए नेक्स्ट है गेटवे ऑफ इंडिया, अभी बताया बिल्कुल आपको जस्ट, ये किसके द्वारा? ये मुंबई में जॉर्ज विट्टल के द्वारा इसको बनाया गया था। जॉर्ज विट्टल क्लार्क के द्वारा 1911 में इसको नींव इसकी रखी गई, 1924 तक ये बनकर तैयार हुआ था। किसकी याद में? तो जॉर्ज पंचम जो थे इनकी याद में इसको बनाया गया था। जॉर्ज पंचम भारत की यात्रा पर आने वाले थे, उनके स्वागत के लिए इसको निर्मित किया गया था। राष्ट्रपति भवन उन्नीस सौ उनतीस, एडविन लुटियंस, ये पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है? पूछा यह जाता है कि जो आपका लाल राष्ट्रपति भवन है इसका निर्माण किसने किया, या इसके जो डिजाइन था ये किसने बनाया था, इसका डिजाइन या इसके वास्तुकार कौन थे, इसके वास्तुकार कौन थे, ये एग्जाम में आता है। चलिए इंडिया गेट दिल्ली में है, 1931, ये इक्कीस है सॉरी, ठीक है ना, 21, ठीक है, इसको सही करेंगे। 1921 से इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ था, जो हमारे द्वितीय विश्व युद्ध में आ, हमारे जो सैनिक शहीद हुए उनकी याद में ये बनाया गया है। संसद भवन 1921 से स्टार्ट हुआ, 1927 में बनकर तैयार हुआ था। आराम बाग कहाँ पर है? आगरा में है। किसके द्वारा निर्मित है? बाबर के द्वारा इसको निर्मित किया गया है। किसके द्वारा? बाबर के द्वारा। शेर शाह का मकबरा कहाँ पर है? सासाराम में है। पूरा द्वार निर्मित है। चलिए नेक्स्ट है आपका शीश महल का खास महल, या ध्यान रखेंगे दोनों शीश महल व खास महल इसको कहा जाता है। कहाँ पर है? आगरा में है, उत्तर प्रदेश में। शाहजहां के द्वारा इसको निर्मित किया गया। अहमदुल्ला का मकबरा किसका? अहमदुल्ला का, अहमद एतमाउतोला का मकबरा नूर जहां के द्वारा ये निर्मित है। नेक्स्ट आपका बीबी का मकबरा, जो कि कई बार रहता है। बीबी का जो मकबरा है ये कहाँ पर है? ये औरंगाबाद कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। किसने बनवाया? औरंगजेब ने इसको बनवाया। किसने? औरंगजेब ने। वेल्लूर मठ कहाँ पर है? कलकत्ता में, पश्चिम बंगाल। किसने? स्वामी विवेकानंद। किसने? स्वामी विवेकानंद, जो डोनाल्ड ट्रंप बोला करता था। चलिए, शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में किसने बनवाया? रविंद्रनाथ टैगोर ने। चौसठ योनि मंदिर कहाँ पर है? खजुराहो, मध्य प्रदेश। चंदेल शासकों द्वारा इसको निर्मित किया गया। इंपॉर्टेंट है, इसको आप टिक करेंगे, एग्जाम में पूछा जा चुका है। खिड़की मस्जिद कहाँ पर है? दिल्ली में है। किसने बनवाई? गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा इसको निर्मित किया गया। किसके द्वारा? गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा इसको निर्मित किया गया है। चलिए, ये थे आज के आपके जो महत्वपूर्ण भारत के पर्यटन स्थल है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, आप बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। एक छोटा सा वीडियो आपको यहाँ पर ये प्रोवाइड किया गया है, जिसमें आपको यहाँ पर सारी जानकारी वो दे दी गई है, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से SSC GD वाले बच्चे बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। एक एक क्वेश्चन, एक एक लाइन जो लिखी हुई है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपको जब एग्जाम समाप्त होगा दिखाऊंगा कि यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। चलिए, दूसरा आप ध्यान रखेंगे SSC GD बैच के लिए आपको ध्यान रखना है। SSC MAKER आपके लिए लेकर आया फौजी बैच। जिस बच्चे का अभी भी कोर्स कंप्लीट नहीं है, कोर्स एक बार आप सभी कंप्लीट करेंगे। आपको यहाँ पर विशेष ऑफर दिया जाता है, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में आप इसको क्या कर सकते हैं, इसमें इनरोल हो सकते हैं। आपको काफ़ी यहाँ पर हेल्प मिलने वाली है। दूसरा आप ध्यान रखेंगे, आप जो है SSC MAKER का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप के माध्यम से आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लासेस मिल जाएंगी, कोर्स के बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पर पीडीएफ मिलेगा प्रत्येक क्लास का, जो भी आप क्लास यहाँ पर ज्वाइन करना चाहते हैं। और किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो इस नंबर पर आप जरूर कॉल ही करिएगा। चलिए, इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे विभिन्न कोर्स आपके द्वारा यहाँ पर चलाए, आपके लिए यहाँ पर चलाए गए हैं SSC MAKER के द्वारा, चाहे SSC MTS है, आपका SSC GD वाला बैच है, फौजी बैच, आरएम बैच जो है आपका सीजीएल के लिए है, और SSC CHSL के लिए आपका यहाँ पर बैच चलाया गया, जिसमें विशेष ऑफर आपको दिया जा रहा है। तो इसको देखते हुए आप सभी यहाँ पर अपने अनुसार कोर्स को परचेज कर सकते हैं। ये यूपी पुलिस की जो वैकेंसीज आने वाली हैं, ध्यान रखेंगे पैंतीस हज़ार प्लस यहाँ पर आपकी वैकेंसी है, जिसमें तीन हज़ार जो पद होंगे ये यूपीएसआई के लिए होंगे, जो अलग से यहाँ पर आएंगे। उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का जो स्पेशल बैच था ये समाप्त हो चुका है। समाप्त मतलब ये है कि ये पहले लाइव चला करता था, जिसमें लाइव अब ये कंप्लीट कर दिया गया है। इसका वीडियो रिकॉर्डेड क्लास आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जो कि सभी सब्जेक्ट का बिल्कुल बेसिक से यहाँ पर आपको कराया जाएगा। मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में आपको दिया जा रहा है, ठीक है ना। इसकी जो क्लासेस की टाइमिंग है हमारे SSC MAKER की, छः बजे आपकी करंट अफेयर्स की क्लास होती है, ध्यान रखेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें बिल्कुल बेसिक से चीज़ों का आपको एक एक क्वेश्चंस आपको समझाया जाता है। क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाते हैं। नौ बजे आपकी मैथ्स की क्लास होती है, ग्यारह बजे आपकी GK Gs की क्लास है, दो बजे आपकी हिंदी की क्लास होगी। किसकी? हिंदी की क्लास यहाँ पर होने वाली है। साथ ही साथ चार बजे आपको ध्यान रखना है आपकी रीजनिंग की क्लास है। छः बजे आपकी आ, ये आपकी पुलिस के लिए या पुलिस बैच आप इसे कह सकते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट से हैं, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, किसी भी स्टेट से आप हैं और पुलिस की तैयारी आप कर रहे हैं, वर्दी आप पहनना चाहते हैं, तो इस बैच से आपको ज़रूर जुड़ना है। एक एक क्वेश्चंस आपको यहाँ पर ऐसा कराया जाता है जो आपके एग्ज़ाम को बिल्कुल रिलेट करता है। चलिए, तो इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे कोई भी आपको यहाँ पर जो पीडीएफ डाउनलोड करनी है, मैंने आपको बताया था, आप SSC maker ऐप डाउनलोड कीजिएगा, वहाँ से आप सारी चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड आपको हो जाएगी। आप हमें फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। ये टेलीग्राम चैनल है जिसको आपको ज्वाइन करना है, यहाँ से आपको पीडीएफ मिलता रहेगा। क्या मिलेगा? पीडीएफ आपको यहाँ पर मिलता रहेगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो है क्लास, जो एक्स्ट्रा क्लासेस डाली जाती है, जो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपके लिए यहाँ पर लाई जाती है, वो आपको मिलती रहेगी। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर क्लास का नोटिफिकेशन जाता रहेगा। किसका? जो क्लास होती है उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ से मिलता रहेगा, ये भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए, इसके अलावा आपको SSC MAKER का यूट्यूब चैनल जो है इसको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन आप दबाएंगे, क्लास का नोटिफिकेशन यहाँ पर मिलता रहेगा। तो ऐसी ही और वीडियो के लिए आपको सब्सक्राइब करना है SSC MAKER का यूट्यूब चैनल। आपके लिए हम फिर हाजिर होंगे एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और आपको कमेंट्स में बताना है कि आप किस तरह की और वीडियो चाहते हैं, किस प्रकार की आपको जो है लगता है कि अभी वीडियो हमें ज़रूरत है, मिलना चाहिए, किस कंटेंट पर आपको चाहिए, वो एक बार आप कमेंट में ज़रूर लिखिए, बताएं कि वीडियो कैसा था, किस तरह का इसमें आपको और वीडियो चाहिएगा, आपके लिए वहाँ पर बना दिया जाएगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। चलिए।